प्रत्रीज बिलिए को आगे आगे आज को अधिने एक बाइनर्जेटिक्स को हम पड़े थे और अपने लास लेक्ट्र के अंदर हमने रोल ऑफ कलोरोप्लास्ट एंड रोल फोतोसंथेटेक्स पिगमेंट्स एंफोसंथेश को देखा था एक recap पिल लेते हैं अपने last lecture को और उसी को हम आगे आज continue करेंगे last lecture के अंदर हमने roll of chloroplast को देखा था हमने chloroplast के structure को देखा था और different हमारे पास जो structures हैं उनको detail में देख लिया था क्या क्या चीज़ें पाई जाते हैं chloroplast के अंदर उसके बाद हमने thalakoid की बात की थी जो के chloroplast का structure है और क्या क्या उसकी functionality है वो देखा था हम उसके बाद हम photosynthetic pigments की जब बात कर रहे थे तो हमने light को discuss किया था different light की जो हमारे पास wavelengths होती है जो के absorb कर लेते हैं different pigments pigments की types की हमने बात की थी chlorophyll और carotinoids आज का जो हमारा topic है आज हम इसी को आगे continue करेंगे और pigments को ही मजीद detail में देखेंगे photosynthetic pigments की जब हमने बात की थे तो हमने कहा था कि हम photosynthetic pigments को two major categories में divide करते हैं एको हम कहते हैं chlorophyll और एको हम कहते हैं carotinoids तो start करते हैं chlorophyll के साथ first जो हमारे पास type थी उसे हम कहते हैं chlorophyll second जो है उसे हम कहते हैं carotinoids ठीक है आज जो भी हम start लेंगे वो हम पढ़ेंगे सबसे पहले हम chlorophyll को देखेंगे उसके structure को देखेंगे chlorophyll chlorophyll ठीक है chlorophyll के जब हमने बात की थी तो हमने कहा था कि chlorophyll की different types होती है four major categories में हम इसको divide करते हैं chlorophyll A, chlorophyll B, chlorophyll C and chlorophyll D plants के अंदर जो majorly पाया जाते हैं वो हमारे पास दो chlorophylls है chlorophyll A and chlorophyll B mostly eukaryotic जो हमारे पास green plants है या algae है इनके अंदर जो है वो यह यह वली टाइप चे यह chlorophyll की पाय जाती है इसके अलावा अगर हम बेक्टीरिया को देखें बेक्टीरिया के अंदर भी हमारे पास पास कुछ photosynthetic bacteria होते हैं लेकिन photosynthetic bacteria के अंदर जो हमारे पास chlorophyll होते हैं थोड़ा डिपरेंट इसो हम कहते हैं Bacterio chlorophyll Bacterio Chloro Chlorophyll यह वो chlorophyll है जो के बेक्टीरिया के अंदर present होते है chlorophyll को हमने कहा था कि यह absorb करते हैं light को तो light की कौन से shades है या कौन से type की wavelength है जिनको chlorophyll absorb करते हैं तो light में हमारे पास violet blue और orange red यह दो types है light की जो के chlorophyll absorb करते हैं different types हमने chlorophyll की देखी थी तो हमने कहा था A और B types है इसी तरह violet blue जो है वो एक type absorb करती है और orange red जो है वो chlorophyll की दूसरी type है वो absorb कर लेती है तो इस तरह से हमारे पास यह colors की जो range है यह plant के अंदर visible नहीं होती हमने जब colors की बात की थी तो last lecture के अंदर भी हमने यह बात discuss की थी plant के अंदर green color क्यों visible होता है वो इसलिए होता है क्लोरोफिल जो है वो major quantity ज्यादा quantity में chlorophyll पाए जाते हैं chlorophyll जो है वो इन light को यानि violet blue orange और red इन तरह के light को absorb कर लेते हैं जबकि green color को वापिस reflect करते हैं तो जो color plants reflect करते हैं वो ही color plants के ओपर नजर आता है अच्छा यह तो हमने general discussion कर लिए इसके बाद हम आ जाते हैं chlorophyll के chemical structure के ओपर chemical structure of chlorophyll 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 का हमारे पास जो molecule होता है उसको हम दो major parts में divide कर सकते हैं एक को हम कहते है head region और दूसरे को हम कहते है tail region chlorophyll ओर हमने कहा कि हम इसको इसके structure है उसको हम दो major parts में divide करते हैं एक को हम कहते है head region और दूसरा है हमारे पास tail region head and tail में किया difference है, head जी है, वह हमारे पास flat hydrophilic head होता है फ्लाट हाइड्रो विलिक और जो टेल है वो हमारे पास लॉंग उती है dado ही होती है लॉंग हैंस गोई अलग पड़ना चाहें अगर हम हैं को देख लें तो हेट जो है क्लोरोफिल के अंदर वो एक कंप्लेक्स सबस्टांस होता है और इसको हम कहते हैं यह है पॉर्फरीन रिंग क्या हमने कहा कि एक तो ही है कि यह कंप्लेक्स सबस्टांस है ठीक है और यह पॉर्फरीन रिंग कहलाता है इस पॉर्फिर्ट रिंग में होता क्या है कि हमारे पास four different pyrrole rings जो है वो join हुए वे होते है four different pyrrole rings जो है वो join होते है और इसके दर्मियान में हमारे पास एक magnesium का structure होते है structure कुछ इस तरह से बनता हमारे पास यहां magnesium है और इसके side पे इस तरह से यह four nitrogen बनेगे और अब यहां भी जो nitrogen बनाओ है यहां पे हमारे पास ring का structure बनेगा कुछ इस तरह से ठीक है यहां पे भी से तरह हम इसको बनाना चाहें तो यह कुछ इस किसम का structure यहां पे हर इसके साथ भी और इसके साथ भी यहां पे हमारे पास ring बनेंगे एक अच्छा सा structure हम हम इसको देख लेते हैं ताकि हम इसको सही से समझ सके अच्छा यह आपको एक complexe diagram नज़र आ रहे है complexe structures नज़र आ रहे हैं के अंदर हम chlorophyll को जब देखना चाहें chlorophyll का structure है वह यहां पर यह वाला जो हमें ring नज़र आ रहे हैं यह हम head region की जहां बात कर रहे हैं यह head region है और इसके लावा यह जो नीचे है यह tail region ठीक इसको हम बलके यहां पर mention कर देते हैं यह जो है यह हमारे पास है head और यह जो region है पूरा कर पूरा इसको हम कहते हैं यह है टेल ठीक है head ज़से के मैंने कहा के complex substance है यहां पर दर्मयान में magnesium है magnesium के site में हमारे पास four rings हैं जिसे हमने कहा था कि यह हमारे पास है pyrrole ring कुछ इस किसम का structure है chlorophyll का और chlorophyll के दर्मयान में जो magnesium present है यह काफी important है प्लांट के color के लिए भी और प्लांट के प्लांट के प्रेसंस की वज़ा से भी यही वज़ा है कि plant के दर के magnesium की deficiency हो जाए तो हम कहते हैं के chlorophyll की deficiency भी हो सकती है chlorophyll के deficiency से क्या होगा कि plant के जो color है वो yellow होता जाएगा अच्छा जब हम human blood की बात करते हैं human blood के अंदर भी hemoglobin के अंदर hemoglobin का structure है वो बल्कुल exactly इसी तरह ही जो hydrogen हम देख रहे हैं की तरह का होता है लेकिन इसमें difference ही होता है कि यहां पर magnesium है वहां पर हमारे पास iron होता है यह हमने देख लिया chlorophyll का structure chlorophyll के structure के अगर हम इसकी chemical formula की बात करें यह जो इतना बड़ा structure बन गी जिसमें ठेर सारे carbon है hydrogen है oxygen है hydrogen magnesium तो जब हम इन सब को यह कठा करते हैं तो हम कहते हैं कि chlorophyll के अंदर हमारे पास जो इसका molecular formula बनता है वह कुछ इसकी किसम का होता है molecular C 55 H 72 O 5 N 4 Mg ठीक है यानि एक magnesium एक magnesium के साइट पे 4 nitrogen फिर उसके बाद में पर 5 oxygen 72 hydrogen 55 carbon है यह हमारे पास आगे है chlorophyll A का structure ठीक है chlorophyll A ठीक है जब हम chlorophyll B के बात करते हैं उसके अंदर थोड़ा सा difference है chlorophyll A और B के अंदर यहां पर अगर आप इसके structure को देखें आपको CH3 group नजर आ रहे है CH3 जो है इसे हम कहते हैं यह हमारे पास methyl group है या एक functional group का difference होता है chlorophyll A और chlorophyll B के अंदर chlorophyll A के अंदर जो functional group है और chlorophyll B के अंदर functional group है उसे हम कहते हैं carbonyl group जिसे CHO से represent करते हैं तो बागे पूरा का पूरा structure सेम है, सिर्फ एक difference है, यहाँ पर functional group का difference, यह बाद जो group है, यह different होगा दोनों chlorophyll के अंदर, और इन दोनों के different होने के वज़ा से होगा, क्या होता है, कि different तरह की light जो है, वो यह absorb करते है, chlorophyll A उसका absorption spectrum, अगर हम देखें, तो chlorophyll A blue green light को absorb करते है जब क्लोरोफिल B जो है, इसका absorption spectrum different होता है, यह yellow green light को absorb करते है, यह absorb नहीं करता है, रिफ्लेक्ट करता है, यहाँ क्लोरोफिल A जो है, वो हमारे पास blue green light को reflect करेगा, जब क्लोरोफिल B जो है, वो yellow green light को, यानि कि green color इसने हर case में reflect back करना है, अगर हम इसकी abundance के बात करें, chlorophyll A जो है, वो हमारे पास quantity में, atmosphere में काफी जादा तादा में पाए जाता है, green plants के अंदर, जब के chlorophyll B जो है, वो इतनी जादा quantity में नहीं पाए जाता है, but it is present chlorophyll chlorophyll A जो है, this is abundant, ये बहुत जादा quantity में पाए जाता है, और जब हम pigments के बात करते हैं, तो chlorophyll A इसेल्फ जो है, ये भी different forms में पाए जाते हैं, जिसे के chlorophyll A के हमारे पास different categories होती हैं, और हर category different तरह के light को absorb करती है, for example, red के shades के जब हम बात करते हैं, तो chlorophyll A जो है, वो 670, 680, 690, 700, इस तरह से हमारे पास nanometer में ये हम देख रहे हैं, तो इस तरह से हमारे पास four different types के chlorophyll A होते हैं, और वो different तरह की light को absorb करते हैं, इसे तरह chlorophyll B जो है, वो chlorophyll A के साथ साथ पाए जाते हैं, और chlorophyll B जो है, वो blue green जो हमारे पास blue या indigo के shades है ये उस तरह की light को absorb करते हैं, जो के lower हमारे पास wavelength की light होते हैं, जैसे के 380 से लेके आगे onwards, इनकी frequency wavelength चलती जाते हैं, जैनल करेक्टिशिक की जब हम बात करते हैं, तो हम कहते हैं, क्लोरोफिल जो होते हैं, ये insulubal in water होते हैं, पानी के अंदर ये absorb नहीं हो सकते हैं, और ये तो अगर ये soluble हों तो ये तो उसके अंदर ये dissolve होते हैं, इसलिए plants के अंदर जो chlorophyll होते हैं, ये insulubal होते हैं, water के अंदर, चीक है, लेकिन कुछ और substances जैसे के हमारे पास organic solvents होते हैं, उनके अंदर absorb हो सकते हैं, या dissolve हो सकते हैं, solvents like carbon tetra chloride हमारे पास होते है, CCL4, या फिर हमारे पास alcohol type solutions होते हैं, C2H5OH, इस तरह के solvents के अंदर ये dissolve हो सकते हैं, इसके बाद हम आजाते हैं, carotenoids के उपर, carotenoids जिसे के हमने बात की कि, दूसरी type है, हमारे पास pigments की, carotenoids, और ये कौन से, ये वो pigments हैं basically, जो के absorb करते हैं हमारे पास different alcoholites को, जिसमें yellow, red और orange के shade आ जाते हैं, yellow, red, and orange, sorry, absorb नहीं करते हैं, reflect करते हैं, absorb करने के लिए इनको high energy waves चाहिए होती हैं, जैसे कि blue, violet, blue, violet, indigo, ठीक है, ये वहले जो shares हैं, ये carotenoids absorb करते हैं, और इसके वज़ए से, जो color है, plant के अंदर, yellow, red और orange color, ये उस वक्त prominent हो जाता है, जब plant के अंदर, carotenoids जादा हो जाते हैं, ठीक है, अच्छा, chlorophyll के साथ है, carotenoids का function है, वो कुछ थोड़ा सा मिलता जोलता है, या नहीं हम कह सकते हैं, कि side by side चलते हैं ये दोनो, side by side इस तरह से चलते हैं, कि calm chlorophy जो है, वो different shades को, जैसे मैंने बात की, blue, violet या indigo की, तो ये वोवले shades हैं, जिनके अंदर energy काफी जाद होती है, जैसे हम wavelength के बात करते हैं, तो blue, indigo, violet जो है, इनके wavelength relatively कम होती है, यानि कि हमारे पास 380 से लेके, onwards जो हमारे चलती जाती है, wavelength जो के आती है, तक्रीबन हमारे पा जाती है, यह हम जानते हैं, तो इनकी frequency काफे जाता होती है, इसलिए इनके अंदर energy काफे जाता होती है, तो यह जो high energy waves है, यह high energy light rays है, केरोटिनोइड्स क्या करते हैं, कि इनको absorb कर लेते हैं, और फिर इनको ट्रांसफर कर देते हैं, आगे जाके chlorophyll के अंदर, यह जो energy transfer हो जाता है, हमारे पास सबसे पहले तो, केरोटिनोइड्स ने किया, केरोटिनोइड्स ने इनको absorb किया, उसके बाद इनको इनको बेज दिया, आगे जाके chlorophyll B में, ठीक है, और chlorophyll B क्या करता है, यह उस energy को आके transfer कर देता है, chlorophyll A के अंदर, ठीक है, तो इस तरह से हमारे पा के वही energy utilize हो जाती है, ब्लांट के अंदर, एक और important functionality जो केरोटिनोइड्स की है, वो यह है कि वो protect करते हैं, ब्लांट को, protection, protection किस तरह से हो रही होती है, protection इस तरह से होती है, कि जैसे कि हमने कहा कि करोटिनोइड्स ने वो light को absorb करते हैं, और high energy lights को absorb कर लेते हैं, तो सबसे प absorb कर दिया, high energy को, और जब यह high energy को absorb कर लेते हैं, तो इन्हें मालूम होता है कि इन्होंने किस तरह किया, कितने energy को रखना है, और बागी को यह dissipate कर देते हैं, यानि जाया कर देते हैं, Dissipate Excessive Excessive Light Energy, यानि कि extra जो इनके पास light energy आ जाती है, यह उसको dissipate कर देते हैं, जाया कर देते हैं, और जितनी energy चाहिए होती है, उतनी ही chlorophyll के पास transfer करते हैं, तो यह हमने देख लिया करोटिनोइड्स को, यही पर end करेंगे हैं अपने इस lecture को, थोड़ा सा इसको summarize कर लेत हैं, सबसे पहले हमने photosynthetic pigments के जा बात की तो हमने देखा कि दो तरह के pigment है chlorophyll और करेटुनाइड, chlorophyll के अंदर हमने इसकी different types को discuss किया, chlorophyll A, B, C, D, chlorophyll को हमने जब structure देखा, chemically तो हमने कहा कि इसके chemical structure में दो पार्ट्स है, एक head और एक tail region, head के अंदर एक complex structure है, और वह पर इसके side पे 4 nitrogen के हमारे पास rings present होते हैं, जिसे हम कहते हैं, फ्राइरोल rings, फिर इसके बाद हमने इसके detail structure को देखा, और इसके बाद हमने देखा कि difference क्या है chlorophyll A और B के अंदर, difference हमने कहा कि एक functional group का difference है, chlorophyll A के अंदर जो functional group है, वो methyl कहलाता है, chlorophyll B के अंदर जो functional group है, व उसके बाद हमने molecular formula दोनों का discuss के लिए, sorry chlorophyll B का molecular formula मैंने आपको नहीं बताया, chlorophyll B के अंदर ही होता है, कि जैसे कि हमने बात की ना, chlorophyll A, C55, H720, O5, N4, Mg, से था, chlorophyll B के अंदर, difference है, वो हमारे पास hydrogen और oxygen का आता है, C55, H720, O6, N4, Mg, ठेक है, तो यह हमारे पास formula है, chlorophyll B का, chlorophyll B, ठेक है, difference कि सीज़ का आ रहा है, यहां पे, hydrogen और oxygen की numbering में आ रहा है, otherwise बाकी पूरा formula जो है, वो इसका, उसी तरह से, अच्छा, यह हमने देख लिए, उसके बाद हमने कहा, केरोटिनाइट जो है, उनका क्या काम है, वो कौन-कौन सी टाइप की light को absorb करते हैं, कौन सी light को वापिस reflect back कर देते हैं, और उसके बाद हमने केरोटिनाइट की function को देख लिया, या उसके काम को देख लिया, कि वो क्या करते है, प्लांट के अंदर, यह तो हमने end के लिए, आज का topic जो कि था, pigments के बारे में, इसके बाद, अपने नए फ्रेक्चर के अंदर, हम roll देखेंगे, light का, और carbon dioxide का photosynthesis के अंदर,